जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, होली का दिन साधना, टोटके और उपाय के लिए अत्यंत ही महत्व रखता है। होली का पर्व रंगों और खुशियों का त्यौहार है, लेकिन होली के दिन कुछ उपाय और टोटके अपनाकर आप अपने जीवन में सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति कर सकते हैं और जीवन में हर कार्य में सफलता हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि होली की रात कौन से टोटके और उपाय करके आप अपने जीवन को खुशियों से भर सकते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, घर के प्रत्येक सदस्य को होलिका दहन में देसी घी में भिगोई हुई दो लौंग, एक बतासा और एक पान के पत्ते को होलिका की अग्नि में जरूर अर्पित करना चाहिए और इसके बाद मन ही मन में भगवान विष्णु से प्रार्थना करके और अपनी इच्छा को बोलना चाहिए। ऐसा करने से आपकी जो भी मनोकामना होगी वह शीघ्र पूरी हो जाएगी। अगर आपको ऐसा लगता है कि ज्ञात या अज्ञात किसी भी शत्रु ने आप पर तांत्रिक प्रयोग करा दिया है तो आप होलिका दहन के समय एक नारियल, दो लौंग, पीपल की जड़, थोड़े से तिल और पीली सरसों को 21 बार अपने ऊपर से उतार कर होलिका की अग्नि में डाल दें। ऐसा करने से आपको तंत्र क्रिया से मुक्ति मिल जाएगी। या इसके अलावा होलिका दहन के दिन काले कपड़े में बांधकर काले तिल अपनी जेब में रखें और रात को जलती हुई होलिका में डाल दें। आप पर यदि पहले से कोई टोना टोटका होगा तो वह भी समाप्त हो जाएगा। यदि आपके घर में लोगों के बीच में बनती नहीं है या फिर आपके घर में अक्सर लड़ाई झगड़े होते रहते हैं तो होलिका के दिन होली की अग्नि को घर में लाकर उसमें लोबान और कपूर डालकर उसे अपने पूरे घर में घुमाएं। ऐसा करने से आपके घर की सारी नकारात्मकता दूर हो जाएगी। दोस्तों, होलिका दहन के दिन अपने शरीर पर तिल का तेल जरूर लगाएं और अपने शरीर पर उपटन भी करें। इसके बाद शरीर से उतरे हुए इस उपटन को किसी पात्र में एकत्रित कर लें और शाम के समय होलिका दहन की अग्नि में उस उपटन को डाल दें। ऐसा करने से आपके शरीर के सभी प्रकार के रोग समाप्त हो जाएंगे।
यदि आप अपने शत्रुओं से अधिक परेशान रहते हैं तो होली के दिन साबुत उड़द की दाल के अड़तीस तथा चावल के चालीस दाने मिलाकर किसी गड्ढे के नीचे दबा दें और ऊपर से नींबू निचोड़ दें और नींबू निचोड़ते समय अपने शत्रु का नाम अवश्य लें। ऐसा करने से आपको शत्रु से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, होली के दिन सात गोमती चक्र लें और भगवान विष्णु जी से प्रार्थना करें कि आपकी धन संबंधी सभी समस्याएं समाप्त हो जाएं और फिर उन गोमती चक्रों को होलिका की अग्नि में डाल दें। ऐसा करने से आपको कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी। यदि आपको संतान प्राप्ति में बाधा आ रही है या फिर आपकी संतान आपकी बात नहीं सुनती है तो होली के दिन भगवान कृष्ण जी की पूजा अवश्य करें और होली की अग्नि में मिश्री और माखन अवश्य अर्पित करें और भगवान कृष्ण से प्रार्थना करें। ऐसा करने से आपकी संतान संबंधी जो भी समस्या है वह जल्द ही समाप्त हो जाएगी।
तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।